तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही कम तेल में बनी breakfast recipe. तो चलिए फिर शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी। तो इस रेसिपी के लिए सबसे पहले हमें बारीक सूजी चाहिएगी। तो जो मोटी वाली सूजी हम घर में यूज़ करते हैं उसको ही मैंने मिक्सी में बिल्कुल बारीक पीस लिया है। ये देखिए, अब इसके अंदर डालेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक। नमक को मिक्स कर लेंगे और एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ तेल। साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा दही डाल रही हूँ और दही तेल को अच्छे से मिक्स करके हमें इसका डो तैयार करना है। तो डो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर पानी यूज़ नहीं किया है, सिर्फ दही डाल करके ही मैं इसका डो तैयार कर रही हूँ। तो आप थोड़ा थोड़ा दही डाल करके और सॉफ्ट सा इसका डो तैयार कर लें। तो देखिए डो हमारा यहाँ पे तैयार हो गया है। अब इसको ढक करके पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। दूसरी तरफ एक बोल में मैंने लिया है एक छोटा चम्मच टमाटो केचप, एक चम्मच रेड चिल्ली सॉस और साथ ही एक चम्मच सोया सॉस लिया है। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ रेड चिल्ली फ्लेक्स। साथ ही मैं इसमें एक चौथाई कप के आसपास में बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल रही हूँ। थोड़ा सा मैंने इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है। इनको भी मिक्स कर लेंगे सॉस के अंदर। थोड़ा सा नमक डालेंगे, नमक को भी मिक्स कर लेंगे। तो स्टफिंग हमारी इसके लिए तैयार हो गई है। उधर डो भी हमारा सेट हो चुका है। अगर आपको यहाँ लगे डो थोड़ा सूख गया है तो आप थोड़ा सा दही और डाल करके इसको एक बार और मैश कर लें। दो तीन ड्रॉप इसके अंदर ऑयल की डालेंगे और एक बार फिर से इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। और अब ये जो डो है इसकी हम छोटी छोटी लोइयां बनाएंगे। तो चार लोई बनाई है मैंने यहाँ पर इसकी। और अब इसकी हमें शीट बेलनी है। तो प्लेटफॉर्म पर थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लें और उसके बाद में इसकी पतली शीट हमें तैयार करनी है। तो जैसे हम पतली चपाती बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें थोड़ी सी बड़े साइज़ की इसकी शीट्स तैयार करनी होंगी। तो शीट तैयार हो गई है और अब इसके ऊपर जो स्प्रेड करेंगे हम, हमने जो हमारी स्टफिंग तैयार की थी वो, तो अच्छे से चारों तरफ इवनली ये जो स्टफिंग तैयार की है इसको स्प्रेड कर दें। और अब इसका रोल बनाएंगे। तो टाइटली इसको रोल बनाते हुए पूरा कंप्लीट कर लेंगे।
अच्छे से इसको बंद कर दें और एक बार अच्छे से इसको रोल कर दें। और साइड्स में जो कटे फटे एजेस हैं उनको कट कर देंगे नाइफ से। तो सारे रोल्स इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने चार रोल्स इसी तरीके से तैयार कर लिए हैं। अब मैं एक ले रही हूँ छलनी और छलनी को तेल से ग्रीस कर लेंगे और जो सारे रोल हमने तैयार किए हैं वो इसके ऊपर प्लेस कर देंगे। और अब एक पतीले में पानी गर्म करेंगे और उबलते हुए पानी में और ये जो हमने छलनी ली है इसको प्लेस करेंगे और ढक्कन लगा करके छः सात मिनट के लिए इसको हम स्टीम कुक करेंगे। तो छः सात मिनट में ये स्टीम कुक हो जाएगा। टाइम थोड़ा सा कुकिंग का कम ज़्यादा हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर कुक हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे किसी दूसरी प्लेट के अंदर और छोटे छोटे पीसेज में इसको हमें कट कर लेना है। बहुत इजी breakfast रेसिपी है ये, बहुत टेस्टी है और हेल्दी भी है क्योंकि इसमें बहुत कम तेल यूज़ किया है। अब इसके अंदर थोड़ा सा हम तड़का लगाएँगे ताकि इसका जो टेस्ट है वो और बढ़ जाए। तो मैंने दो छोटे चम्मच यहाँ पर तेल लिया है और उसके अंदर तड़का लगाया है राई का। और अब ये जो तड़का है इसको हम डाल देंगे सभी पीसेस के ऊपर। तो थोड़ा सा बिल्कुल तड़का लगाएँगे ताकि फ्लेवर इसका बढ़ जाए। तो लीजिए हमारा यमी और हेल्दी breakfast बन करके तैयार है। आप इसको टमाटो केचप के साथ में या हरी चटनी के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। तो ये थी फ्रेंड्स आज की रेसिपी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे। तब तक के लिए bye, stay connected, happy cooking.